नाचुरली आईलेसेस का ग्रोथ हो, बहुत अच्छे से और कोई ज्यादा खर्चा ना हो, ज्यादा बजट इधर उदर ना हो, तो बहुत सिंपल मेथड है, बहुत हो जाता है, एलवेरा जेल में कुछ भी मिक्स करोगे, तो ठीक हो जाता है, तो यह देखो, इतना ठीक होग और इससे आपका डाक शर्कल भी आपका जितना भी है, आपका डाक शर्कल भी खतम हो जाएगा, तो आप अच्छे से यहाँ पे अप्लाई कर लो, और यहाँ पे, आप लोग कोमेंट शाया था दीदी, आई लेसेज वाला कोई ऐसा वीडियो बनाओ, जिससे हम नाच्छुरली आई लेसेज का ग्रोथ हो, बहुत अच्छे से और कोई ज्यादा खर्चा ना हो, ज्यादा बजेट इधर उदर ना हो, जो जो चाहता है, तभी मेरे वीडियो आपका भी आई लेसेज घहना हो, तब बहृत नैचुरली हो मेरे यह सब नाच्रण और बहुत अच्छे से आई लेसेज के साथ सथ आता आई ब्रो भी बहुत अच्छा हो जाएगा, तो आज में कुछ च्छट्रिक्स बतारू हुगा आपको फॉलो करना है, और बहुत इस हो जाएका आई ले सिस्गहना सबको पसंद और सबका और बहुत इजी है नेचुरल इसको घंगहना करना चाहते हो तो आपको पड़ेगा या तो बहुत महिंगा महिंगा पॉड़क्ट लाइब लगाना पड़ेंगा या तो आपको extension लगाना पड़ेगा तो उतना कर्चा और या आप सबसे अलग लगते हो आई लेस आपका घणा हो तो बहुत ज्यादा एक्ट्राक्टिव लगता है आप थोड़ा सा भी काजल वेगर कुछ भी लगाओगे तो एक तो एक्ट्राक्टिव खुल के मतलब निखर के आएगा आपका मेकप तो बहुत ज्यादा अच्छा ल पहले से आप अभी कुछ टाइम पहले से मेरा वीडियो फॉलो कर रहे हो यह तो आपको पता होगा कि मेरी आइब्रो दोनों खराब हो गया था बीच में क्योंकि जब मैं गई थी तो बहुत ज्यादा खराब कर दिया था इसलिए मैं नहीं बनवा रही थी तो मैंने कैसे कि कि मेरा आइब्रो एकदम अच्छा हो गया अभी एकदम अच्छे शेप में थो मैंने कोई आइब्रो फील नहीं किया है यह मेरा नैचुरली है तो मैं बता रही हूं आपको बहुत सिंपल मेथड है बहुत इजी है और सब के घरों में यह अबिलेबल होगा तो वह तीन ची बहुत ज्यादंगा बीड़ से बात थ्यान कि दियाद करना है कि सकते हैं ऋכुझली चैसे बात substitute में पानी में यह mm कर दो यह दियूर शैले वह था ख零ली होता है जる आंश प्ज़ली दो कि तो आ होने समझते हों की ऐलर्जी हो रहे नई तो आपको किहां करना है जब आप iltvira घर वाला ले रहे हो घर वाला मैं या कहती हूं अगर यह पौधे तोड के ला रहे हो तो इसको कैकरने आपको पानी में लाते ही डाल देना है जितना भी इस से यॉलो-यॉलो आप ये नहीं उसकर रहे हो, तो कोई भी अच्छे वाले वाव का ले सकते हो, गुड वाइप का ले सकते हो, कोई भी ले सकते हो, जिन, बट मैं ये नाचुरली बना रही हो, तो मैं आज इसको ही उसको लोगी, और जैतुन का तेल सब के पास कुछ ना कुछ, आप विंटर मे करती हूं तो आप लोग को नहीं पता है क्या होता है तो विटामिनी का कैप्शुल इवी ओन जो है आपके हेर तो आपके हेर अगर तूट रहे हैं उनके लिए बहुत ज्यादा अच्छा है आप आइब्रू पर लगा सकते हो आप अपने पर लगा सकते हो जिससे हमारा आइब तूट रहा है अगर यहां से मसाज करोगे तो हेर आने की चांस बहुत ज्यादा रहती है आइब्रू आपका घना नहीं यह वहां पर लगाओगे तो बहुत ज्यादा आच्छा होता है तो पहले आप विटामिनी का कैप्सुल ले लेना जो की बहुत सस्ता आता है मैं एक दस का पता आता है आप वो ले लेना बहुत इजी और यह कोई साइड इफिक्ट नहीं होता उससे जो से आपका बन जाएगा तो यहां पर मैं थोड़ा से एलवेरा जेल निकल थोड़ थोड़ा ऐसे हैंड से कर लो यह चाकू से कर लो बस मैं थोड़ा सा आप सबको बन ना के दिखा रही हो आप लोग इसे एक विक के लिए बना के रख सकते हो बहुत इजी है और यह खराब नहीं होगा बिलकुल खराब नहीं होगा बस इसमें देखना पानी ना जाए तो यह रहा एलवेरा जेल यह दिख रहे और इसमें जाएगा इवी उनका कैप्टून द लेना है आप इसे बना के आराम से स्टोर कर सकते हो तो आप इसे बहुत इजी है आप इसे आराम से कोई भी आपका मस्करा खाली हो गया है तो उसको फेकना नहीं है मस्करा वाले डब में आराम से बना के स्टोर कर सकते हो और आपको बस इजी अपलाई कर लेना है यहां पे जैतुन का तेल मेरी बेटी को लगता है तो हम उसे यूज़ करेंगे उससे ज्यादा नहीं यहां पर दो-तीन बुन जैतुन का तेल लेना है नहीं का बतारी हूं आपके पास कोई मस्करा लगाते होंगे उसका तो गरम पानी से अच्छे से दोल लेना है और उसमें easiest डिएंशन कर लो कहीं जन्जट नहीं से क्यार से लगाना है मस्करा जो लगाने वुऑ रहात है उसके स्पूली से अराम से लगा सकते हो आप ईसे जब कर रहे हो तो 15 दिन में आपको रिजल्ट दिखेका और दिखेका तो मुझे प्लीज कॉमेंट्स में बताना आप लोग कैसा रिजल्ट आ रहा है मेरे साथ जरूर सेर करना अगर आप इसे यूज कर रहे हो तो मेरे साथ जरूर शेयर करना कि आपका experience कैसा रहा तो यह रहा में अच्छे से mix कर दी एलिवेरा जेल आप बाहर वाला ले रहे हो यह अप उसमें कोई भी चीज mix कर रहे हो चाहे ऑईल हो या कुछ भी हो, या क्यापसुल हो, उसका कलर चेंज हो जाता है, यह देखो यहाँ पे वाइट और थोड़ा सा ठीक हो जाता है, यह देखो, आप कोसित करना जब भी अलवेरा जेल ले रहे हो या तो आप कोना पहले उसको लेकर पानी में Deep कर देना, ताकि इतना थीक हो जाता है, एलवेरा जेल में कुछ भी मिक्स करोगे तो थीक हो जाता है, तो ये देखो इतना थीक हो गया है, आप मस्करा तो सब यूज करते ही होंगे, तो ले सकते हो, या अलग से मिल जाएगा आपको इस पुली, या आप आइब्रो उसको ले लो, और इसमें अच्छे से डीप कर लो, ये देखो अच्छे से कोट कर लेना है, तो इसमें अच्छे से मैंने कोट कर लिया है, अब इसको आइस पे अच्छे से ऐसे लगाना है, और यहाँ पे साथ के साथ में आइब्रो पे लगाऊंगी, अब यहां पर अच्छे से लग गया तो मैं थोड़ा सा मसाज करूंगी इसको आइस पर उसी से देखो अभी हैंड्स पर थोड़ा सा लिया है और इससे आपका डार्क शरकल भी आपका जितना भी है आपका डार्क शरकल भी खतम हो जाएगा तो आप अच्छे से यहां पर और यहां पर करो तो अच्छे से आपको मसाज करना है ताकि आपका जितने भी डाक शरकल भी है उससे भी चला जाता है अप जैतुन का तेल लगा रहे हैं या केश्टर लगा रहे हो तो iãoका मसाज जाता ही जाता है और एक दो मिनिट मसाज करने के बाद आप इसे रात में लगा के आराम से सो जाओ उससे कोई दिक्कत नहीं है और यह देखो आप सुबह में लगा रहे हो तो आपको मस्करा की जुरुत नहीं होगी यह देखो आपको मस्करा लगानी की जुरुत नहीं है हलका सा आपको मस्करा जैसा फील हो जाएगा बट आपको सिस करना रात को लगा रहे हो तो रात को ही लगाना और अच्छे से उसको लगाने के बाद वाश नहीं करना इसको रात बर छोड़ देना है नेक्स डे अपना धोना है और आपको 15 दिन में मिल जाएगा बहुत असानी से जाते हो एक्जैक्ट वैसा हो जाएगा तो आप एक पर ट्राइब जरूर करना बहुत बहुत ज़्यादा अच्छा है अगर आप ट्राइब कर रहे हो तो प्लीज अपना एक्स्पिरियंस मेरे को शेर करना अगर नहीं भी ल चालू तो आप तक सबसे पहले पहुंचे तो जल्दी से जाएगे सब्सक्राइब कर लिए और वीडियो में जो जो लगा है इससे कोई आपका स्कीन खराब नहीं होने वाला है एकदम अच्छा होगा एकदम नाच्छुरली और यह देखो मैंने आपको अभी अप्लाई कर करना आपके भी डाक शर्कल आइब आइब्रू को जो नहीं बढ़ रहा है आई लेसे की प्रॉब्लम है हेर का प्रॉब्लम है आप इसे हेर पर भी लगा सकते हो तो आप इसे जरू ट्राइब करना आए वीडियो कैसे लगा प्लीज कोमेंस बताना तब तक के लिए